नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। कभी भी भूलकर न खाएं ऐसा आलू, वरना परिणाम बहुत बुरे होंगे। जाने और अधिक से अधिक शेयर करें। दोस्तों, मनुष्य के जीवन में स्वास्थ्य का बहुत अधिक महत्व है। इसके लिए हमें अच्छा और पाचक भोजन करने की सलाह दी जाती है। सरकार ने भी बाजार में बिकने वाले खाद्य पदार्थों पर उनकी एक्सपायरी यानी कि इस्तेमाल की अंतिम तिथि को लिखना उत्पादों के लिए अनिवार्य किया हुआ है। फिर भी कई वस्तुएं ऐसी होती हैं जिनकी एक्सपायरी जाने बिना हम उनका सेवन कर लेते हैं। इसका कारण होता है कि उन पर एक्सपायरी डेट नहीं लिखी होती। इन वस्तुओं को देखकर ही आपको लेना चाहिए। कुछ वस्तुओं पर एक्सपायरी डेट नहीं लिखी होती, जैसे कि फल और सब्जियां। जब हम एक्सपायर्ड चीज़ों को गलती से खा लेते हैं तो बीमार भी पड़ जाते हैं। इसलिए चीज़ों को ताज़ा ही खाना चाहिए। मिसाल के तौर पर कई बार आपकी रसोई में आलू के साथ हरे आलू भी मौजूद होते हैं और आप इन्हें खा लेते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं इन्हें खाना जहर खाने के समान है। क्यों नहीं खाना चाहिए ऐसे आलू? अगर आप भी हरे आलू का सेवन कर लेते हैं तो सावधान हो जाइए। अक्सर देखा गया है कि जब आलू बाहर से हरे हो जाते हैं तो लोग उसका छिलका उतारकर अंदर वाला हिस्सा खा लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब आलू हरा हो जाता है तो उसमें क्लोरोफिल बनने लगता है। क्लोरोफिल से सोलोनिन नाम का एक टॉक्सिन बनने लगता है। अगर कोई इस इन्फेक्टेड आलू को खा लेता है तो उसका जी मचलने लगता है, पेट खराब होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। साथ ही उसके शरीर में बहुत सारी बीमारियां लग जाती हैं और उसका शरीर रोगी हो जाता है, जिससे वह पूरी जिंदगी उबर नहीं पाता और इससे बहुत बड़ी-बड़ी बीमारियां भी जन्म ले लेती हैं, जैसे डायबिटीज, कैंसर आदि। तो इसलिए आपको हरे आलू का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इस के लिए आपको सावधानी जरूर बरतनी चाहिए। अब जानते हैं क्यों बदल जाता है आलू का रंग। अगर बात की जाए आलू का रंग कैसे बदल जाता है, तो बता दें कि जब इन पर लाइट पड़ती है या इनसे बहुत ही ज़्यादा गर्म या ठंडे तापमान में रखा जाता है तो ये हरे रंग के हो जाते हैं। साथ ही ये बीमार करने वाले आलू भी बन जाते हैं और एक बीमारी का कारण बनते हैं। तो दोस्तों, आगे से जब भी आप आलू खाएं तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपकी डाइट में हरे आलू ना हो। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।